तो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे हमारे fourth mock test paper of Hindi section की। इससे पहले तीन mock test paper of Hindi section आ चुके हैं। यदि आपने नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के ओवर होने के बाद आप वो देखिए। जैसे ही आपने पहला Mock Test paper attempt करोगे, वैसे ही आपने उसमें भी कमेंट बॉक्स में अपना अपने स्कोर बताने हैं और जैसे ही आप करते आ रहे हो, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपका second mock test paper of full जो दिया था आपको कल संडे को, उम्मीद करता हूँ आपका अच्छा गया होगा। तो इस, इससे पहले यदि आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो मैं आपको बता दूं कि इस चैनल पर आपको HP Police के रिगार्डिंग हर इंफॉर्मेशन दी जाती है, इसलिए आपको चैनल पर बने रहना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, चैनल की बेल आइकन को प्रेस करना है। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। इसमें भी HP Police के जैसे ही 16 क्वेश्चन होंगे और 16 में से आपने एंड ऑफ द वीडियो ये बताना है कि आपके कितने मार्क्स आते हैं। जैसे आप करते हो वैसे ही इसे अटेम्प्ट करना है आपने। चलिए सबसे पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? परिश्रमी शब्द में कौन सा विशेषण का बोध होता है? संज्ञावाचक विशेषण, परिणामवाचक विशेषण, सर्वनामिक विशेषण, गुणवाचक विशेषण। तो इसका सही उत्तर होगा, आपने एक से लेकर सोलह तक ले, लिख लेनी है गिनती पहले ही, और जैसे ही आपके सामने क्वेश्चन प्रस्तुत हो आप टिक लगा लीजिए, ठीक है। इसमें ए बी सी डी की बजाय ई एफ जी एच है, ठीक है। तो आपको इसे ए बी सी डी ही समझना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा D option is the correct answer, means H correct है, गुणवाचक विशेषण, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। क्वेश्चन नंबर टू में क्या बताया गया है? निम्नलिखित विकल्पों में से सकर्मक सकर्मक क्रिया का चयन कीजिए। छूटना, लेटना, तड़फना, पिघलना। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number A is the correct answer. जैसे ही आपके सामने थ्री और फोर क्वेश्चन पुट होंगे, आप वीडियो को पॉज करें जब तक आप रिज्यूम ना करें, जब तक आप उत्तर ना दे लो, ठीक है। तो थर्ड क्वेश्चन है हमारे पास, मानव शब्द के लिए प्रयुक्त भाववाचक संज्ञा का चयन कीजिए। मानव सभी, मान सभी, मनुष्यत्व, आदमीयत्व, मानवता। तो इसका सही जवाब हो जाएगा मानवता। नेक्स्ट मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की ओर। फोर्थ में क्या बताया गया है? हिंदी भाषा में वे ध्वनियाँ कौन सी हैं जो स्वतंत्र रूप से बोली या लिखी जाती हैं? व्यंजन, वर्ण, अक्षर या स्वर। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number D is the correct answer, स्वर। नेक्स्ट मूव करते हैं question number fifth. Question number fifth में क्या बताया गया है? क्वेश्चन नंबर फिफ्थ और सिक्स्थ में आपको क्या करना है, आपको वीडियो को पॉज करना है, देन अपना उत्तर देना है। तो इसका सही जवाब आपको देना है वीडियो को पॉज करके। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में क्या बताया गया है? जिन शब्दों में प्रयोग के लिए कोई परिवर्तन नहीं होता उन्हें क्या कहा जाता है? पद, विकारी शब्द, अविकारी शब्द, पदबद्ध। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number C is the correct answer, विकारी शब्द। नेक्स्ट मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। जातिवाचक संज्ञा है शैशव, पुस्तक, लोहा, लकड़ी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number B is the correct answer. Next move करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन्थ और एट्थ की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ और एट्थ में आपने वही करना है जो आप करते आ रहे हो। वीडियो को पॉज करो, तब तक रिज्यूम नहीं करना है जब तक आप करेक्ट आंसर ना दे लो। तो ऑप्शन नंबर सेवन्थ के क्या हैं, पहले क्वेश्चन पढ़ लो। निम्नलिखित में से किन वाक्य में संप्रदान कारक है? राजा ने निर्धन को कंबल दिए, मेरा घर स्टेशन से बहुत दूर है, राम घर पर सो, सो रहा है, निसार खेलता है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number A is the correct answer, राजा ने निर्धनों को कंबल दिए। तो क्वेश्चन नंबर एट्थ की ओर चलते हैं। वह स्वतः ही जान जाएगा में वह सर्वनाम है पुरुषवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम और निजवाचक सर्वनाम। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number D is the correct answer, निजवाचक सर्वनाम। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं टेंथ और नाइन्थ में क्या बताया गया है। वीडियो को पॉज कर लो जल्दी से, तब तक रिज्यूम ना करें जब तक आप उत्तर ना दे लो। तालव्य व्यंजन है ट ठ ड ड प फ ब ब च च च छ ज ज त थ the the. तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number C is the correct answer, च छ ज ज। नेक्स्ट मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ की ओर। किस शब्द में ए स्वर नहीं है? वैदिक, स्नेह, पैतृक, इच, एकक, ऐक्य। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number B is the correct answer, स्नेह में। नेक्स्ट मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवंथ और ट्वेल्थ में। आपको वीडियो को पॉज कर लेना तब तक जब तक आप उत्तर ना दे लो, तब तक रिज्यूम बिल्कुल नहीं करना है। सखी का तत्मम तत्सम रूप है छठी शती, साक्षी, सखी, सप्तपदी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number B is the correct answer, Sakshi. Next move करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ की ओर। निम्नलिखित शब्दों में तत्सम शब्द है बच्चा, चूर्ण, काज, जन्म। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number B is the correct answer, चूर्ण। नेक्स्ट मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन और फोर्टीन में। आपको वीडियो को पॉज कर लेना है, तब तक रिज्यूम ना करो जब तक उत्तर ना दे लो। स्वर्णकार का तत्व रूप है सुनकर, सुनार, सोनकार, साहूकार। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number B is the correct answer, Sunar. Next move करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की ओर। कर्म का तत्व रूप क्या है? कमाऊ, कर्म, कमीना, काम। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number B is the correct answer, कर्म। नेक्स्ट मूव करते हैं फिफ्टीन और सिक्सटीन, लास्ट क्वेश्चन है हमारे ये। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पढ़ लो जल्दी से। शब्द सतीश का संधि विच्छेद क्या होगा? सती प्लस ईश, सत स प्लस ईश, तीश, सत्य प्लस ईश, सत प्लस ईश। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number A is the correct answer. Next move करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की ओर। पो प्लस इत्र विच्छेद क्या होगा? पितृक का, पौत्री का, प्रत्येक का, पवित्र का। तो उम्मीद करता हूं आपको आता होगा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number D is the correct answer, पवित्र का। दोस्तों ये थे 16 क्वेश्चन। 16 क्वेश्चन इस वीडियो में क्यों होते हैं? Because आपको HP Police में भी 16 के 16 क्वेश्चन ही देखने को मिलेंगे और HP Police का लेवल भी यही होता है जो इसमें आपको दिखाया गया था। ठीक है, आपकी ये वीडियो प्रैक्टिस के लिए थी। उम्मीद करता हूँ आपके 16 में से 16 ही आए होंगे। जितना भी आपका स्कोर बना, 9, 10, 11, 12 जितने भी बने हैं, आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में आएँ और अपना स्कोर बताएं हमें कितना बने आपके। इससे हमें ये पता लग जाएगा कि आपका लेवल कितना है, कौन से स्टूडेंट का कितना लेवल है। हमें प्रॉपर नॉलेज होनी चाहिए कि कौन से स्टूडेंट को कितनी ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता है और किसे कम करने की आवश्यकता है, किसे अपने और सुधार करने की आवश्यकता है। तो आपको अपना अपना स्कोर जो है वो बताना है कि आपके 16 आउट ऑफ कितने आए। तो आपको अपना अपना स्कोर बताओ जल्दी से। इस वीडियो में बस इतना ही। यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप एक लाइक कर सकते हैं, because आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है। वीडियो को शेयर जरूर करें दोस्तों, तैयारी कर रहे बच्चों के पास ये वीडियो पहुंचनी ही चाहिए। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप खुश रहिए, पढ़ते रहिए, अपना और अपने परिवार का ख्याल रखिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।